हेलो एवरिवन नमस्का मैं हूँ नीदी आप सब का विलकम करती हूँ नीदी किचन लाइफस्टायल चैनल पर दोस्तों मीद करती हूँ आप और आपके परिवार वाले सारे सुरक्षित होंगे अपना जादा सजादा ख्याल रखे क्योंकि अभी कासा में बहुत खराब चल है अभी के सिच्वेशन में बस आपको अपने इम्मिनुटी पर हलो एवरिवन नमस्का मैं उनीदी आप सब करती हूँ नीदी किचन लाइफस्टायल चैनल पर दोस्तों उमीद करती हूँ आप और आपके परिवार वाले सारे सुरक्षित होंगे अपना जादा सजादा अ क्योंकि अभी कैसा में बहुत खराब चल रहा है दोस्तों आज मैं आपके साथ रेमेडी शेयर करने वाली हूँ यह आपके सफेद बालों को रिवर्स नहीं करने वाला है बलकि आपके बालों में बहुत ही अच्छा सा जान लाने वाला है आपके बालों की जो हैर फॉल है मिन्स आपके जो हेर बहुत जादे ज़ड़ते हैं वह बिलकुल स्टॉक तो चली फटा फट देख लेते हैं इस रेमेडी को बनाना कैसे हैं आपको लेना है क्लीन बाउन और फोस्ट यहां पर एक चमच इतना आपको ले लेना है ऐलोवेरा जेल किसी भी ब्रांड के आप ले हेर फॉल को स्टॉप करता है तो इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है अब जो मैं यहां पर एक पाउडर आड कर रही हुना दोस्तों यह कोई केमिकल नहीं है तो यह बिलकुल भी अपने दिमाग से हटा दीजेगा जैसे कि मेहंदी पाउडर होता है वैसे ही यह पाउडर है इसे हम बोलते है नील पती पाउडर यानि कि इंडिगो पाउडर दोस्तों इंडिगो हमारे बालों पर बहुत अच्छा वर्क करता है हमारे बालों को मजबूत बनाता ही है और बहुत ही प्यारा सा ब्लाक कलर देता है तो इन सब को अची तरह से मिक्स और यहा आलू यानि की पोटेटो को मैं ग्रेट कर ली हूँ आप चाहें तो आप उसे मिक्सी में भी पीश सकते हैं और बिसिकली हमें हमें पेसका जूस चाहिए दोस्तों मैं आपको बता दू कि पोटेटो आलू का जूस होता है यह हमारे बालो पर बहुत अच्छा वर्क करता है रह करके भी दिखाई हो हमारे सफेद हुए बालो को काला बनाने में यह बहुत जादा है इन सब को आपको अची तरह से मिक्स कर देना है और इसे छोड़ देना है पांच मिनट के लिए दोस्तों अगर वीडियो हिल्फू लग रही होना तो वीडियो को लाइक किजेगा अपने क्योंकि यह बिलकुल नाचरल तरीका है कोई भी इसमें मैंने ऐसा इंग्रेडियों नहीं डाला है जो आपके बालो को नुकसान पहुंचार सकता है तो दोस्तों यह हमारा बनके बिलकुल रडी हो चुका है अब आपको इसे अपलाई कर लेना है अपने धूले वे बालों कोई तेल नहीं होना चाहिए अच्छी तरह से अपलाई करने के बाद आपको आधे गंटे के लिए बालों पर रहने देना है अधे गंटे के बाद आपको नॉर्मल वाटर से वाश कर लेना है नेक्स्ट आप शैंपू की जगा थैंक यूँ